हरिपर्वत के श्री शांतिनाथ दिगंबर जैन मंदिर में शुक्रवार को संत भवन का लोकार्पण समारोह आयोजित किया गया। आचार्य श्री 108 मेरुभूषण के सानिध्य में आयोजित इस कार्यक्रम में दिगंबर जैन बोर्डिंग हाउस के मुख्य ट्रस्टी असित डी जवेरी ने नवनिर्मित संत भवन का लोकार्पण किया।
हरिपर्वत के श्री शांतिनाथ दिगंबर जैन मंदिर में शुक्रवार को संत भवन का लोकार्पण समारोह आयोजित किया गया। आचार्य श्री 108 मेरू भूषण के सानिध्य में इस कार्यक्रम में दिगंबर जैन बोर्डिंग हाउस के मुख्य ट्रस्टी असित डी जवेरी ने नवनिर्मित संत भवन का लोकार्पण किया। कार्यक्रम में शहर भर से जैन समाज के कई प्रबुद्धजन मौजूद रहे। ताजनगरी आगमन पर आगरा दिगंबर जैन समाज की तरफ से PNC group के चेयरमैन और श्री दिगंबर जैन शिक्षा समिति के अध्यक्ष डॉक्टर जितेंद्र जैन ने असित डी जवेरी का गर्मजोशी से स्वागत किया। स्वागत से अभिभूत जवेरी ने कहा है कि वह यहां आकर काफी रोमांचित हैं। उन्होंने इस मौके पर समाज के लोगों से जैन धर्म के प्रचार प्रसार और मानवतावादी कार्यों को और तेजी से करने की अपील की।
जैन मंदिर इंटर कॉलेज जो बना हुआ है आगरा की क्रीम जगह पर, उसके हमारे डोनेटर श्री बॉम्बे से पधारे हैं और उनका बहुत हार्दिक अभिनंदन करते हैं। वो इनका आगमन खुद का इनका पहली बार हुआ है, ये हमारा सौभाग्य है। हम इनका हार्दिक अभिनंदन स्वागत करते हैं।
आगरा में ये जो MD Jain college और शिक्षा समिति का जो परिसर है, इसको बम्बई के झावेरी परिवार ने आज से 86 वर्ष पूर्व यहाँ पर जो है ये दान दे करके बोर्डिंग हाउस का जो निर्माण कराया था, उसमें आगरा दिगंबर जैन शिक्षा समिति के माध्यम से MD Jain inter college या शांतिनाथ दिगंबर जैन मंदिर, शांति सागर सभागार आदि के जो निर्माण कार्य और जिसका संचालन किया जा रहा है, ये उन्हीं के जो दान की भूमि प्राप्त हुई उसी से माध्यम से ये सब कार्य आगरा में संपन्न हो रहे हैं। आज इसी परिवार के श्री असित सिंह जैन झावेरी साहब जो आगरा में आए हैं, उनका हम बहुत बहुत आभार व्यक्त करने के लिए, उनके परिवार का आभार व्यक्त करने के लिए और उनका अभिनंदन करते हैं, उनका धन्यवाद ज्ञापित करते हैं। बहुत अनेक वर्षों बाद उनके परिवार से एक कोई व्यक्ति यहाँ कर आकर के इस 95 इयर्स बाद आकर के इस चीज़ को देख रहा है, अवलोकन कर रहा है, हम उनका बहुत बहुत अभिनंदन आभार व्यक्त करते हैं।
जो प्रदाता थे उनके परिवार के दादा लोग, उन्होंने दी थी और आज उन्हीं की वजह से जो है ये इतना बड़ा आगरा में जैन समाज की इतनी बड़ी प्रभुसत्ता मौजूद है, इतना बढ़िया मंदिर है, कॉलेज है, मानस्तंभ बना बाद में, और आज सब फैसिलिटी इन्हीं के परिवार की प्रदाता हुई है। तो इनका हम समझते हैं आगरे में प्रथम बार परिवार आया है, हमको बहुत बहुत अभिनंदन है, आभार प्रकट करना चाहिए, आभार प्रकट करते हैं।
आइए मोटे, किस तरह का एक कार्यक्रम यहाँ MD Jain.
देखिए, उत्तर प्रदेश में आगरा नगर में MD Jain inter college एक सबसे प्राचीनतम शिक्षण संस्थान है और ये शिक्षण संस्थान लगभग 100 वर्ष पूर्व प्रारंभ हुआ था। और इसकी स्टोरी है कि भारत के एक बहुत धनाढ्य परिवार सेठ हीराचंद मानकचंद उस समय यहाँ पर आए थे और ये जिस ज़मीन पर हम खड़े हैं, जिस ज़मीन पर यह कॉलेज बना हुआ है, मंदिर बना हुआ है, अन्य संस्थान खड़े हुए हैं, उस ज़मीन को दान देकर गए थे। आज बड़े सौभाग्य से लगभग 100 साल के दरमियान के बाद उसी ट्रस्ट की चौथी पीढ़ी के श्रीमान असित जैन झवेरी यहाँ पर पधारे हुए हैं। और जिस परिवार ने इतना बड़ा दान दिया हो और मुड़कर ना देखा हो, उस परिवार का स्वागत आगरा की जैन समाज यहाँ पर करने के लिए खड़ी हुई है और बेहतरीन स्वागत कर रही है, क्योंकि ऐसा दान कम ही देखा जाता है। लोग तो बड़े बड़े तख्त लगा देते हैं पंखा देने के बाद, और जिसने सैकड़ों एकड़ ज़मीन दान दे दी और मुड़कर ना देखा हो, आज चौथी पीढ़ी देखने आई है कि कैसा चल रहा है उनका संस्थान। तो ये welcome ceremony यहाँ चल रही है आज।
श्री शांतिनाथ दिगंबर जैन मंदिर आगमन के दौरान असित डी जवेरी ने मंदिर परिसर में जैन साहित्य संस्थान, होम्योपैथी औषधालय और एमडी जैन इंटर कॉलेज में चल रहे शिक्षा कार्यक्रमों को देखा। पीएनसी कंपनी के चेयरमैन एवं वरिष्ठ समाज सेवी प्रदीप जैन ने बताया कि यह हमारे लिए बड़े हर्ष का विषय है कि हमारे बीच दिगंबर जैन बोर्डिंग हाउस के मुख्य ट्रस्टी असित डी जवेरी मौजूद हैं। आज से 100 साल से अधिक समय पहले असित डी जवेरी के परदादा ने यह विशाल भूमि जैन समाज को दान में दी थी। लगभग 95 वर्ष के अंतराल पर जवेरी परिवार से कोई सदस्य ताजनगरी आया है।
MD Jain inter college, शिक्षा समिति, शोध संस्थान, शांतिनाथ दिगंबर जैन मंदिर, ये सब जिस परिसर पर बना हुआ है, ये ज़मीन जिसने दी, उस ज़मीन के दातार के जो वंश के आज परंपरा, वंश परंपरा के ट्रस्टी हैं, वो आज यहाँ पर मुख्य ट्रस्टी हमारे आए हुए हैं। और ये बड़े हमारे लिए, आगरा समाज के लिए बड़े गौरव का क्षण है, गौरव की बात है कि आज हमें इनके स्वागत करने का मौका मिल रहा है। ये महत्वपूर्ण बात है। अभी तक इनके यहाँ से, इनके परिवार से, बम्बई के रहने वाले हैं असित डी जवेरी जी, और आज तक कोई नहीं आया। कई बार हम लोगों ने आमंत्रण दिया, प्रयास किया <laughs> लेकिन बड़े परम सौभाग्य से आज इनके सब लोगों को दर्शन हुए हैं, मुलाकात हुई है। आज ये परिसर हम इनको दिखा रहे हैं। हम लोग भी बड़ी भावनाओं में हैं और ये भी बड़े खुश हैं और इनको भी बड़ा अच्छा लग रहा है। और मंदिर के दर्शन करके तो इनको ऐसा लगा कि बिल्कुल शांतिनाथ भगवान के दर्शन करके और आदिनाथ भगवान की जो प्राचीन प्रतिमा है उसके भी आज इन्होंने दर्शन किए, परिवार सहित आए हुए हैं और मुझे बड़ी प्रसन्नता है। मैं इनका हार्दिक स्वागत करता हूँ।
बताइए यहाँ आए देखा
यहाँ आके देखा, मुझे तो पता नहीं था क्या था यहाँ, तो देख के बहुत खुशी हुई और अंदर जो मूर्ति है आदिनाथ की वो देख के तो और खुशी हो गई। बेस्ट ऑफ लक, और काम करते रहेंगे ये लोग।
Thank you.
Thank you.
आज ये जो ट्रस्टी है जो उन्होंने स्थान दी थी, परिवार आया है बीच में, कैसा माहौल?
देखिए, आज हम सभी के लिए बहुत ही सौभाग्य का और हर्ष का विषय है कि आदरणीय जवेरी साहब, जिन्होंने कि ये पूरी जैन बोर्डिंग की जो भूमि थी, उन्होंने हम सभी लोगों को, समाज को उपलब्ध यहाँ कराई थी। आज उनके तीसरी पीढ़ी के आदरणीय श्रीमान असित जवेरी साहब पहली बार आगरा में हम सभी के बीच में यहाँ पधारे हैं। हम सभी को उनके स्वागत सम्मान के लिए यहाँ पर बहुत सौभाग्य प्राप्त हुआ है और आज हम सभी लोग बहुत उत्साहित हैं उनको परिवार सहित यहाँ पर welcome करने के लिए। पूरा कैंपस, कॉलेज का कैंपस, मंदिर जी का कैंपस, जैन साहित्य शोध संस्थान का कैंपस, हम सभी लोग मिलकर उनको यहाँ का निरीक्षण करा रहे हैं और समाज ने, संस्था ने किस प्रकार की इतने वर्षों में उन्नति की है, ये सारी चीज़ों की बारीकी से उनको जानकारी दे रहे हैं। और मुझे बहुत खुशी है कि उनको भी बहुत अच्छा लग रहा है, सारी चीज़ों की जानकारी बहुत बारीकी के साथ हम लोगों से ले रहे हैं।
कार्यक्रम में असित डी जवेरी की धर्मपत्नी और परिवार के कई लोग श्री शांतिनाथ दिगंबर जैन मंदिर पहुंचे। इस दौरान महिलाओं का सम्मान उषा जैन मार्सन्स ने पुष्प गुच्छ देकर किया। इस दौरान एमडी जैन इंटर कॉलेज के एनसीसी कैडेट्स ने अतिथियों के सम्मान में गार्ड ऑफ ऑनर की सलामी दी। सी न्यूज़ के लिए अजब बहादुर की रिपोर्ट।